एक बार फिर से स्वागत है। हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश ने बीज में बीजेपी ने लव जिहाद और धर्मांतरण को अपना एजेंडा में रखा और बाकी मुद्दों के साथ इस पर भी चर्चा होगी। उत्तर प्रदेश में जो वहाँ पे प्रदेश कार्यकारिणी की दो दिन की बैठक आज मत वहाँ पे मथुरा में जिस जिसकी शुरुआत हुई। इसमें खास बात यह है कि जो लव जिहाद खास करके कथित हिंदू लड़कियों को कथित तौर पे धर्म परिवर्तन करके निकाह करने के खिलाफ जो अभियान चला रखा है, उसको अब राजनीतिक एजेंडा में लाया जा रहा है। और इस बाबत लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने एक अंग्रेजी अखबार को इंटरव्यू दिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति पर चर्चा के दौरान लव जिहाद और हिंदुओं के धर्मांतरण के बारे में भी बातचीत होगी। सीधा सीधा अवधेश जी, इस बयान को कैसे देखा जाए? इस एजेंडा को अगर आपने राजनीतिक तौर पर लिया इसको कैसे देखा जाए?
मेरा मानना यह है कि भारतीय जनता पार्टी इसको औपचारिक रूप से अपने एजेंडे में नहीं लाएगी, लेकिन उत्तर प्रदेश से लेकर देश भर में ये विषय चिंता का आया है।
जी।
मैं हालाँकि ये शब्द जो है लव जिहाद, वो मुझे जरा बड़ा अजीब लगा अपने जीवन में और मैं सुनता रहा हूँ, लेकिन जिस ढंग से अभी मेरठ की एक लड़की के साथ हुआ है, एक दूसरी लड़की घटना फैजाबाद से आई है और आ, कुछ घटनाएँ हमको केरल से और कर्नाटक से सुनने को मिली है, उससे लगा है कि कुछ फंडामेंटलिस्ट जो है इस्लाम मुसलमानों में कुछ ऐसे तत्व जरूर हैं जो जानबूझ करके इस ढंग की कोशिश कर रहे हैं कि लड़कियों को फंसा करके उनका जो है धर्म परिवर्तन करके उनसे किया जाए।
जी। जी।
अब अभी तक इसकी सरकारी रिपोर्ट नहीं आई है। तो पहले तो मेरा ये कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, अगर भारतीय जनता पार्टी इस पर चाहती है तो सबसे पहले इस पर एक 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 आईबी की हो सकती है किस गृह मंत्रालय के माध्यम से अगर ये लव जिहाद एक्चुअली चल रहा है तो इस पर ठीक से एक रिपोर्ट मंगाए, या जितनी घटनाएँ कम से कम सामने आ गई है उस पर वहां के पुलिस से, वहां की सरकार से एक रिपोर्ट ला करके देश के सामने रखे।
जी।
उत्तर प्रदेश सरकार से भी मांग कर सकती है, क्योंकि बिना किसी औपचारिक सरकारी जो है प्रमाण के हम बहुत बातें सरकार के स्तर पर नहीं हो सकती और भारतीय जनता पार्टी इस समय सरकार में एक ये स्थिति है।
जी।
दूसरी स्थिति जो है उत्तर प्रदेश में हमने देखा है कि पिछले कुछ दिनों जब से ये सरकार आई है समाजवादी पार्टी की, तब से वहां सांप्रदायिक तनाव बढ़े हैं।
इसको कभी न भूलें कि मुजफ्फरनगर में मुसलमानों के मरने वाले मुसलमानों की संख्या ज़्यादा थी, लेकिन उसके पहले जो बहु बेटी बचाओ सम्मेलन अगर हिंदुओं ने किया तो वह कारण नहीं हो सकता है। जब तक कोई घटना नहीं होगी कोई इतने बड़ा सम्मेलन नहीं करने लगेगा।
जी।
जिस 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 लड़की को छेड़ा जाता था उसके भाई की हत्या हो गई, उसके बाद ये सारी घटनाएँ हुई हैं। फिर उसके बाद अभी हापुड़ में चल रहा है। इन सब घटनाओं में दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं हिंदू समाज की लड़कियाँ जो हैं उनके केंद्र में है, झगड़ा का जड़ वहीं से शुरू हो रहा है, फिर उसके बाद हो रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, यह विचार का ज़रूर विषय है।
जी।
इसको सांप्रदायिक दृष्टि से न देखते हुए भी प्रदेश के और देश के शांति के लिए ये क्यों हो रहा है, ये कैसे रोका जाए, इसके पीछे खलनायक कौन है, उनको कैसे कानून के दायरे में लाया जाए, आगे ऐसी घटनाएँ न हो, कोई लड़की भयभीत न हो, कोई मजबूरी में लोभ बस दबाव में धर्म परिवर्तन या निकाह करने के लिए जो है मजबूर न हो, इन सारों पर अगर भारतीय जनता पार्टी विचार करती है तो उसमें मुझे कोई समस्या नहीं है।
जी। जी।
लेकिन जब तक हमारे पास पूरे फैक्ट्स नहीं हो जाते हैं, इसको मैं लव जिहाद शब्द के रूप में शायद अभी स्वीकार करने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत है।
जी। पुष्पेंद्र।
देखिए, ये दो दिन की जो मीटिंग है ये एक ऐसे माहौल में हो रही है और वृंदावन आप जानते हैं कि वेस्टर्न यूपी का ही हिस्सा है और वेस्टर्न यूपी में पिछले दिनों हम देखें तो लगातार घटनाएँ हुई हैं, चाहे मेरठ हो, चाहे काठ हो, मुरादाबाद हो।
वो वो जी।
ये लव जिहाद मैं समझता हूँ उसका एक हिस्सा है। अगर उत्तर प्रदेश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर खराब है, उत्तर प्रदेश के अंदर लड़कियों का बलात्कार करके या लड़कियों का ऑनर किल कर पेड़ पे लटका दिया जाता है, उत्तर प्रदेश के अंदर एक वर्ग विशेष के लोगों को आप इसलिए गिरफ्तार करेंगे कि आपको दूसरे लोगों को अपीस करना है। इस देश के मीडिया ने, ना कि भारतीय जनता पार्टी ने, ना कि आरएसएस ने, उनके अखबार नहीं है। इस देश के अखबारों और टेलीविजनों ने लिखा कि उत्तर प्रदेश में 600 दंगे हुए हैं, उन 600 दंगों में कितने लोग गिरफ्तार किए गए हैं, जिनको टेलीविजन में दिखाया गया उनको छोड़ दिया जाता है और आप दूसरे नेताओं को पकड़ते हैं, तो ये काउंटर प्रोडक्टिव है।
मुद्दे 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 पे आते हैं, मुद्दे पे
इसी के चलते जो मेरठ की
नहीं नहीं, लेकिन
मुद्दे पे।
घटना है,
लव जिहाद क्या
जी जी जी
नहीं नहीं मैं वहीं आ रहा हूं, मैं वहीं आ रहा हूं। इस सब देखिए, आज बीजेपी ने यह नहीं कहा कि हम दो दिन की मीटिंग के अंदर हम सिर्फ लव जिहाद पर ही बात करेंगे। लव जिहाद एक हिस्सा है इसका, और क्योंकि ये एक ऐसे समय में हो रहा है जो अभी जिसमें घटना का जिक्र अब अब अवधेश भाई ने जिस बात को कहा कि अभी जो एक मेजर सामने मामला आया है, फैजाबाद में एक घटना हुई है, मेरठ में एक घटना हुई है कि वो लड़की वहां जाती है, वो पढ़ाने जाती है, फिर किस तरह से उसका गैंग रेप होता है, फिर उसका धर्म परिवर्तन बताया जाता है।
जी, कई मुद्दों पे बातचीत, जी जी। ये लव, जी। नहीं, इसका इसका सी, सीधा इसका क्या, अगर इस बात को आप अपने एग्जीक्यूटिव में बाकी मुद्दों के साथ चर्चा करते हैं और भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक दल है, वहां सियासी लड़ाई लड़ती है और इसको मुद्दे को शामिल करती है, तो जाहिर है सियासी माहौल में इसका असर होगा, सियासी माहौल पर पड़ेगा इसका।
नहीं तो इसमें इसमें बुराई क्या है?
पासा साहब
अगर एक इशू है,
नहीं नहीं, लेकिन एक इशू तो है ही ना।
इशू है, इस इशू का, इस इशू का आधार वही, इस इस इशू का आधार, इस इशू का आधार क्या है, सवाल
अगर अगर लड़कियों के साथ वहाँ दिक्कतें हो रही है तो इस पर विचार तो करना ही चाहिए।
मैं बताता हूँ
यह है।
लेकिन दिलीप, आप एक चीज
मैं बताता हूँ।
जी
देखें, आप एक चीज देखें कि मुजफ्फरनगर की घटना को देखें, वहां कोई मस्जिद का मामला, कोई मंदिर का मामला, कोई लाउड स्पीकर का मामला नहीं था। एक लड़कियों को छेड़ने को लेकर के मामला हुआ जिसमें उसका भाई इंटरवीन करता है और इतनी बड़ी दंगा हो गया, तो ये उसी का हिस्सा है।
चलिए जी पा, ब, ब, चलिए पासा साहब, बहुत कम शब्दों में मैं आपके पास आता हूं।
मैं मैं बहुत ही मैं बहुत ही
जी
विनम्रता के साथ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक दो इंसिडेंट को मिसाल बना करके
जी।
नहीं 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 गलत गलत फहमी है।
आप पूरे देश, आप पूरे देश में एक ऐसे एक ऐसे, एक एक दो इंसिडेंट की बात अभी अवधेश जी ने भी की,
अभी तक अभी तक ये इस विषय को ठीक से लिया नहीं जा रहा। एक दो इंसिडेंट्स नहीं है। ढाई हज़ार से ज़्यादा
सर, इस देश में गुजरात
पुष्पेंद्र जी ने भी की।
केसेज ऑन रिकॉर्ड हैं।
के इंसिडेंट को मुसलमानों ने पूरा अंतरराष्ट्रीय बना दिया।
अभी अभी आप आप मुझे
पुष्पेंद्र पुष्पेंद्र पुष्पेंद्र
लोग मुसलमान साइन
बोलने दीजिए।
मुद्दे पे बात करते हैं।
करके अमेरिका तक चले गए और
ऐसा है,
मैं आपके पास जी
600 दंगों के बाद
दिलीप
मैं आपके
कहते हैं कि
जी
पास
एक दो इंसिडेंट्स को बना दिया। ये
दिलीप जी
ए, मैं पुष्पेंद्र
अलग बात है।
दिलीप
बात
वाह वाह वाह।
जी
पुष्पेंद्र पुष्पेंद्र
बोले पासा जी को बोल लेना।
दिलीप जी, मुझे, मेरा ये आग्रह है कि अगर आप सवाल कर रहे हैं तो मुझे बोलने दें।
पासा जी को बात कंप्लीट करने दीजिए। जी जी। जी बताइए बताइए मुद्दे पे आइए जी।
जब हमारे दूसरे दोस्त बोल रहे हैं, मैं एक शब्द नहीं बीच
मुद्दे पे आइए पासा
आप
में इंटरवीन
साहब।
बोलिए
कर रहा हूँ।
जी।
बोलिए बोलिए।
अगर मुझे बुलाया है आपने तो मुझे बोलने दीजिए, मेरी राय सुनिए।
आपको तो बोलिए बोलिए प्लीज़ बोलिए।
अदरवाइज़ आप मुझे ना बुलाएँ प्लीज़, ये मेरा आग्रह है आपसे।
प्लीज़ बोलिए प्लीज़ बोलिए। प्लीज़ बोलिए।
एक तो यह है कि मैं अवधेश जी की इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि इस सिलसिले में डेटा क्या है, रिसर्च हमने किया है, नहीं किया है,
मेरे पास है डाटा।
जी मैं आपके पास आता हूँ जी।
कितनी घटनाएँ घटी हैं, किस तरह से घटनाएँ घटी हैं, उस पर कैसे कोई कोई छानबीन हुई, उसकी कोई तफ्तीश हुई, कोई केस दर्ज हुआ, इन सब चीज़ों का हमारे सामने अगर डेटा हो तो हम उस पर एक बहुत गंभीर पूर्वक बहस कर सकते हैं, बात बनती है।
बातचीत कर सकते हैं।
लेकिन एक दो इंसिडेंट को लेकर के देखिए, मुजफ्फरनगर का जो दंगा था वो नहीं, मुजफ्फरनगर का जो दंगा, मुजफ्फर, देखिए मुजफ्फर मुजफ्फरनगर का जो दंगा था वो लव लव जिहाद का दंगा था क्या?
अगर नहीं हो तो। चलिए आप आप जो आप पासा साहब आप जो कह रहे हैं कि अगर अगर सबूत हो पासा साहब पासा साहब मैं मैं एक मिनट मैं सवाल मैं सुनिए मेरे सवाल को।
वो एक लड़की को छेड़ने का मसला था, गुंडों ने छेड़ा, उस पर लेकर के झगड़ा हुआ, कत्ल हुआ, मर्डर हुए,
छोड़िए पासा साहब पासा साहब पासा साहब पासा साहब पासा
मुद्दा ये नहीं है।
उसके बाद जिस तरह से उसको पॉलिटिसाइज किया गया।
साहब वो पासा साहब आप अपने तरह से उसको वो मत करें।
नहीं नहीं, मुद्दा ये नहीं है।
मेरा सवाल ये है कि आपने कहा कि अगर साक्ष्य सबूत और इस पे तथ्य हो तो उस पर बातचीत किया जाना चाहिए।
नहीं, मैं ये कह रहा, मैं एक चीज और इसमें ऐड करना चाहता हूं कि मैं ये कहना चाहता हूं कि देखिए, जिस तरह से बहस हो रही है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने इसको अपने इस दो दिवसीय सम्मेलन में जिस तरह से उन्होंने इसको मुद्दा बनाया है, मैं समझता हूं कि इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ देश में एक, एक नफरत की जो
जी जी चलिए
हम्म।
सियासत है, संप्रदायों
चलिए ठीक है।
या जिसके जिसके पास दिलीप जी डाटा है उससे तो बात ही नहीं कर रहे
को बांटने की जो सियासत है, इस सियासत
चलिए
आप।
को
और आप
आप आपके पास मैं वापस लौटता हूँ
गरमाने की
अभी देखिए बात बड़ी गंभीर है।
विनोद बंसल जी।
जिहाद की मानसिकता लेकर के धर्मांतरण को बढ़ाने के लिए जो प्यार का जहर जो बोया जा रहा है उसको कहते हैं लव जिहाद एक बात। इसको डेफिनेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात क्या है ये लव जिहाद कोई मैंने दिया हुआ या किसी हिंदू समाज के व्यक्ति ने दिया हुआ शब्द नहीं है। ये केरला हाई कोर्ट का जून 2012 का पूर्ण निर्णय है। उस निर्णय के तहत उन्होंने कहा था केरला हाई कोर्ट के माननीय न्यायाधीशों ने कि ये जो है धर्मांतरण का एक इतना घिनौना रूप है जिसके माध्यम से हज़ारों की संख्या में हिंदू कन्याओं को मुसलमान बनाया जा रहा है। इसके अलावा और बताऊँ, तथ्य ऑन रिकॉर्ड जो बंधु जिनके पास डाटा नहीं है वो डाटा बता दूँ, आपको अपडेट कर दूँ कि केरला हाई कोर्ट, अब केरला की जो विधानसभा है उस विधानसभा में उमन चंडी जी जो मुख्यमंत्री थे, उन मुख्यमंत्री ने स्वयं कहा था कि अब तक दो हज़ार छह सौ अड़सठ कन्याओं को इस तरह से मुसलमान बनाया गया है।
जी
और सरकार को इसमें रोक लगानी चाहिए। और उसने हाई कोर्ट ने भी साफ साफ कहा कि इसका डिटेल इन्वेस्टिगेशन होकर के और तथ्य सामने आने चाहिए और इसको तुरंत प्रतिबंधित करना चाहिए। इसके अलावा इसके अलावा ये तो बात होगी डाटा की। इसके अलावा जहां तक इंटेलिजेंस एजेंसीज और इसकी पुलिस रिकॉर्ड का सवाल है, वो भी बता देता हूं आपको। सीबीआई के रिकॉर्ड के अनुसार 4000 से ज्यादा केसेस अभी तक रिपोर्ट हुए हैं दिलीप जी।
जी।
ये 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 मैं डाटा बता रहा हूं। अब आपको बताता हूं उत्तर प्रदेश का डाटा, ये सीबीआई का डाटा।
ये सीबीआई का डेटा आप दे रहे हैं। जी।
उत्तर प्रदेश का रिकॉर्ड हम सबके सामने है, जिसको आप चाहे नाम अभी नहीं समझ रहे होंगे, हो सकता है कि लव जिहाद मैं कह रहा हूं लेकिन लव जिहाद नहीं है, लेकिन वास्तव वास्तविक स्थिति यह है कि जितने भी दंगे हुए हैं दिल्ली उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अंदर अधिकांश दंगों की जड़ में कहीं ना कहीं मेरी माता बहन बेटियों की इज्जत और उसके साथ जो हुआ घिनौना अपराध है, जिसको कि मैं यहाँ टीवी चैनल पर बोल भी नहीं सकता।
देखिए, अपराध एक चीज, क्राइम अगेंस्ट वुमेन इस देश में बहुत तरह की है, लेकिन क्राइम अगेंस्ट जिसको आप लव जिहाद कहते हैं।
ये और हाँ नहीं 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 देखिए क्राइम अगेंस्ट वोलेंस नहीं नहीं, नहीं देखिए क्राइम अगेंस्ट वोमेन एक चीज है और धार्मिक धर्मांतरण की मानसिकता से किया गया ये अपराध मेरी माता बहनों के साथ में जो दुर्भावनापूर्ण व्यवहार हो रहा है।
जी।
देखिए मैं आपको मैं आपको डाटा बताता हूं, मैं आपको तरीका भी बताता हूं, इसमें तरीका भी समझना पड़ेगा कि लव जिहाद होता कैसे है।
मैं मैं आपसे एक सवाल पूछना, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। जी।
अब मोबाइल शॉप्स हैं, ब्यूटी पार्लर्स हैं और ऐसे स्कूल कॉलेजेस हैं, इसके बाहर मुस्लिम लड़के अपने हाथों में मोली बांध करके और कई बार हिंदू नाम रख करके मोटरसाइकिल लेकर के बाकायदा अरब कंट्री से पैसा आता है और उस साजिश के तहत और और लड़कियों को फंसाते हैं।
ये इसके तथ्य क्या है? इसके साथ इस, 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 इस इसके तथ्य तथ्य इसके साक्ष्य क्या है?
तथ्य हैं मेरे साथ भैया दिलीप जी, साक्ष्य मेरे पास हैं, अगर आप चाहो तो साक्षात कैमरे में जरा देखिए।
जी।
मेरी मैंने उन पीड़ित माता बहनों को देखा है, साक्षात उनके दर्शन किए हैं और मेरी जो आत्मा रूह कांप जाती है उनके दर्शन देख करके।
ये दो दो हजार छह सौ अड़सठ का आपने कहा ये आंकड़ा दिए हैं, आपने चार हजार सीबीआई के आंकड़े दिए हैं, क्या ये लव जिहाद के आंकड़े हैं?
हाँ ये रिकॉर्ड है लव जिहाद के लिए। मैं लव जिहाद शब्द की बात कर रहा हूं, ये मेरा शब्द नहीं है, हाईकोर्ट ने कहा और हाईकोर्ट के ये आंकड़े हैं।
जी। तो हाईकोर्ट से आगे कहां गया ये फिर मामला, कहां चला गया?
भाई मामला अब केरला हाईकोर्ट ने अगर कहा है कोई बात, अगर मुख्यमंत्री ने कोई बात on the floor of house कही है, हैं?
तो वो हाईकोर्ट से आगे क्यों नहीं गया फिर? मैं, मेरा सवाल ये है कि हाईकोर्ट से आगे क्यों गया?
यही तो दुर्भाग्य है इस देश का, यही तो दुर्भाग्य है।
सीबीआई को ये मामला कभी दिया नहीं गया।
आज आज उत्तर प्रदेश के अंदर ये घिनौने काम क्यों हो रहे हैं?
अपराध के मामले हो सकते हैं।
क्योंकि आ, क्योंकि धार्मिक वैमनस्य के साथ में उत्तर प्रदेश की सरकार हिंदुओं का दमन कर रही है और एक विशेष रा, राजनीतिक विद्वेष के कारण जो है बस वोट बैंक की पॉलिटिक्स वोट वोट नहीं नहीं मैं अभी की बात कर रहा हूं जो वर्तमान में आपको दिख रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर।
जी। जी। तो ये क्या उत्तर सिर्फ उत्तर प्रदेश में हो रहा है?
हिडन एजेंडा तो पूरे देश के अंदर चल रहा है और हमारे पास हर राज्य के आंकड़े हैं। और आप आप, आप चाहें तो अपने कैमरे को घुमाओ ना जी।
नहीं तो वो आंकड़े आपके पास हैं, आप मैं ये कह रहा हूं आपके पास।
आप आप मैं चाह रहा हूं इस विषय को, चूंकि अभी उत्तर प्रदेश के माध्यम से ये हाईलाइट हुआ है, मैं चाह रहा हूं कि इसको पूरे देश के अंदर बताना चाहिए।
जी। जी। जी।
मेरे पास अभी अभी केस आया दिल्ली मैं दिल्ली का केस बता रहा हूँ।
आप आप उनको उनको जी जी।
एक बहन का अपहरण हुआ उसके साथ ज़बरदस्ती शादी हुई शादी होने के बाद धर्मांतरण हुआ और उसके बाद उसका बेटा हुआ और उस पूरे परिवार को धर्मा पूरे परिवार को धर्मांतरण पूरे परिवार को धर्मांतरण करा दिया।
तो आप कहें दिल्ली दिल्ली में तो आपकी सरकार है, दिल्ली में तो आपकी सरकार है।
जी।
विनोद जी, दिल्ली में आपकी सरकार है बीजेपी की सरकार है, मोदी की सरकार है।
नहीं बात मेरी सरकार आपकी सरकार नहीं है।
आप उत्तर प्रदेश नहीं, आप नहीं नहीं, उत्तर प्रदेश को लेकर आप एजेंडे, उत्तर प्रदेश को लेकर अगर आप एजेंडे में रखते हैं इसको तो मेरा सवाल ये है कि आप उत्तर प्रदेश के चीज़ों को एजेंडे में रख रहे हैं।
सरकार सरकार है सबकी सरकार है। आप आप ये नहीं कह सकते मेरी सरकार नहीं है। जी।
अगर आप ये कह रहे हैं कि दिल्ली में ऐसा हुआ है तो दिल्ली में कार्रवाई क्यों नहीं हो रही फिर?
नहीं नहीं आज की बात थोड़ी है मैं बात कर रहा हूँ तो पिछले कई सालों से जो आंकड़े हैं सब जगह हो रहा है। मैं तो कह रहा हूँ सारी सरकारों को इस बारे में सजगता लानी पड़ेगी। धर्मांतरण पर पूर्ण प्रतिबंध लगाना पड़ेगा लव जिहाद पर पूर्ण प्रतिबंध लगाना पड़ेगा। इस झगड़े की फसाद की जड़ जो है ना धर्मांतरण है।
जी।
और धर्मांतरण पर जब तक प्रतिबंध नहीं लगाओगे
देखिए, लव जिहाद को हमारे शासन ने अभी तक स्वीकार
वसीम गाजी साहब, वसीम
तब तक तब तक इसका
नहीं किया है।
गाजी साहब।
समाधान नहीं निकलने वाला।
ठीक है, आपने आंकड़े दिए हैं, आपने ये आंकड़े हैं supreme high court, Kerala high court की बात आपने बाबत कही, आपने विधानसभा के बाबत बात कही, आपने 4000 सीबीआई केस की बात कही, तो ये तमाम चीजें जो है अभी तक इस बाबत अगर आप आप नहीं तो आप आप उस पर कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं आप तमाम?
जी। हम्म। हम्म। प्रकाश में नहीं आई। किया है ना कार्रवाई? कार्रवाई वही तो मैं कह रहा हूँ।
कहां है कार्रवाई फिर वो?
भाई देखिए कानूनी कार्रवाई तो कानून के हिसाब से करेगी जब तक सरकार आगे नहीं बढ़ेगी। ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है।
जी।
कोई विश्व हिंदू परिषद अकेला कुछ नहीं कर सकता इसमें।
तो सिर्फ़ उत्तर प्रदेश में क्यों नहीं?
हमने हमने अरे भाई
आपने नेशनल काउंसिल में इसको क्यों नहीं, बीजेपी ने इसको उठाया मुद्दे को क्यों नहीं इसको पूरे जी जी
आप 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 शायद भूल गए आज से चार साल पहले जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी उसमें बाकायदा लव जिहाद पर प्रस्ताव पारित हुआ था।
जी
और हमने भाई एक डिटेल अवेयरनेस कैंपेन शुरू किया। एक और बात बता दूँ आज विश्व हिंदू परिषद दिल्ली ने तय किया है कि दिल्ली की हर कॉलोनी को हम जगाएँगे फैक्ट फाइंडिंग करेंगे और उसके बाद में प्रत्येक बहन बेटी को अपनी और हिंदू परिवारों को इसके लिए जागृत करेंगे कि किस तरह से इन जिहादी मानसिकता के धर्मद्रोही तत्वों को निपटा जाए।
जी। चलिए वसीम गाजी साहब।
देखिए, ये मुद्दा बहुत संवेदनशील है, बहुत इम्पोर्टेंट है। ना ये डाटा का मुद्दा है, ना ये सीबीआई का है, ना आईबी का है, ना कोर्ट्स का है। ये जो मसला है, ये सही ये बात है कि ये जो गुजरात फसादात हुए थे, इसकी जड़ में भी, और ये मैं 20 साल से कह रहा हूँ, ये आज जो बीजेपी ने मीटिंग बुलाई है या वाजपेयी साहब का जो बयान आया है, ये पर्सनल लॉ बोर्ड वालों को, आज़म खान को, बुखारी को भी बुलानी चाहिए थी कि हमें इस देश में जो
जी।
हम्म।
हम एक अकलियत हैं, एक माइनॉरिटी हैं, अल्पसंख्यक हैं, हमें किस करेक्टर से जी रहना है कि हमारे जो जो, जो हमारी मेजॉरिटी कम्युनिटी है उनको एक अच्छा मैसेज जाना चाहिए कि साहब ये जो है, ये जो माइनॉरिटीज़ हैं, देखिए जिस तरीके से सऊदी अरब में हिंदू रहते हैं, वहाँ इस्लाम, वहाँ क्यों नहीं लव हो जाता, या जो मुसलमान है वहाँ सऊदी लड़की से लव क्यों नहीं हो जाता?
एक और तो इंपॉर्टेंट बात
ये कोई लव वव नहीं है, ये वासना है। और हकीकी बात यह है कि इन लोगों को बुलाना चाहिए और जो मुस्लिम लड़के वासना की आड़ में इस तरह के जो हरकतें करते हैं, हमें एक ऐसा माहौल बनाना चाहिए। पहली बात तो इस्लाम इजाज़त नहीं देता है। आप इस्लामिक ये क्या जिहाद करेंगे? जिहाद विहाद नहीं करते, जिहाद तो बहुत बड़ी चीज़ है। ये जो लोग कर रहे हैं इसको जिहाद विहाद नहीं है। पहली बात तो कोई मुस्लिम लड़का मुस्लिम लड़की से भी इश्क नहीं कर सकता है, प्यार नहीं कर सकता है, सिर्फ़ शादी कर सकता है।
सही बात।
हिंदू लड़की तो बहुत बात की बात है, वो तो बिल्कुल हराम है कुरान में। कुरान में बिल्कुल हराम है कि वो तो शादी भी नहीं कर सकता हिंदू लड़की से।
जी।
दूसरी बात, जहाँ तक कन्वर्जन की बात है तो हमारे मुल्क में कन्वर्जन की पूरी आज़ादी है, लेकिन वासना की आड़ में कन्वर्जन करें।
नहीं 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 धर्मांतरण की कोई आज़ादी नहीं है।
नहीं नहीं, देखिए धर्मांतर सुनिए, लेकिन
धर्मांतरण नहीं कर सकते आप।
नहीं नहीं धर्म तो बदल सकते हैं।
कन्वर्जन कोई कोई
धर्मांतरण तो पूरी तरह
वो तो अपनी मर्ज़ी से तो
व्यक्तिगत
प्रतिबंधित है।
करा नहीं सकता है, किसी को
व्यक्तिगत रूप
आप बदल सकते हैं।
कोई कर,
हाँ।
में, व्यक्तिगत
नहीं नहीं, एक मिनट,
अपनी वो तो
तौर पे
मैं मैं इसका मैं इसका
इंडिविजुअल है मामला।
हाँ इंडिविजुअली कोई करना चाहता है तो कर सकता है।
एक्सपर्ट एक्सपर्ट हूँ। देखिए, कन्वर्जन किसी को कराना बिल्कुल गलत है।
हम्म।
कन्वर्जन, दूसरी बात, अगर कन्वर्जन किसी को शादी के लिए करना या दौलत के लिए करना या किसी को कोई लालच देके, तो वो तो कन्वर्जन बिल्कुल ही अलाउ इस्लाम में नहीं है।
फोर्स नहीं होना चाहिए, फोर्स कन्वर्जन बैन है।
अब वही सिर्फ़ कन्वर्जन अलाउ है जिसमें आप मोहम्मद साहब की शिक्षा से या कुरान से इम्प्रेस होकर आप अपनी ज़िंदगी को इस्लामिक प्रैक्टिसिंग बनाना चाहते हैं, दैट इज़ ओनली अलाउ अगर आप शादी के लिए, पैसे के लिए। दूसरी बात यह है कि हमारे जो मुस्लिम लीडर्स हैं, हाँ, ये बात सही है, मैं 20 साल से कह रहा था जब गुजरात में भी फसाद हुए, इसकी आड़ में यही है कि ये मुस्लिम जो बच्चे हैं और वाकई में उनके पास ज़्यादा पैसा आ गया है, उनके वालदैन उनकी तरबियत नहीं करते हैं, उनको संस्कार नहीं देते हैं, <laughs> उनको मोटर बाइक दिला देते हैं और ख़ास तौर से मेरठ जैसी जगह में ये नहीं
जी। ये ये कोई ये कोई ऑर्गेनाइज्ड जो
ऑर्गेनाइज क्राइम है
ऑर्गेनाइज नहीं है, ये आवारा,
जी ये
ऑर्गेनाइज क्राइम है।
ये एक आवारा माहौल की देन है।
ये आवारा माहौल के कारण से ये होता है।
जैसे नहीं, जैसे नारकोटिक चल रहा है उसमें उनके
उसी जी चलिए।
नहीं नहीं,
बच्चे
नहीं ऑर्गेनाइज क्राइम है।
लेकिन उसको बाद में
देखिए एक एक
जी।
सांप्रदायिक
ऑर्गेनाइज नहीं है ये, ये
एक दिलीप जी
रूप दे दिया जाता है।
ठीक ठीक है एक एक
अनऑर्गेनाइज आवारा क्राइम है।
दिलीप दिलीप जी एक एक बड़ा फैक्ट और बता दूँगा आपको।
ठीक है जी।
शायद दुनिया के अंदर बहुत कम आपने सुना होगा कि बहुसंख्यक समाज अल्पसंख्यक आयोग के पास जाकर के दस्तक दे रहा है। हमने पिछले सप्ताह अल्पसंख्यक भारत के अल्पसंख्यक आयोग से मिलकर के विश्व हिंदू परिषद का पाँच सदस्यीय हाई लेवल डेलीगेशन मिला था और उससे उन्होंने कहा था कि भाई देखिए, आज बहुसंख्यक समाज आपके पास इसलिए आया है कि अल्पसंख्यकों की हिमायती आप संस्था हैं, आप अल्पसंख्यकों का हित चाहते हैं, लेकिन क्या आप नहीं चाहते कि अल्पसंख्यक समुदाय का एक बहुत बड़ा वर्ग धीरे धीरे करके एक विकृत मानसिकता से ग्रसित होता जा रहा है और बहुसंख्यक समाज के साथ में वो साथ में बैठना नहीं चाहता, वो अतिवादी रूप रखना चाहता है।
जी।
क्या क्या इस तरह से आप बहुसंख्यक समाज के साथ एक सामंजस्य बना करके भारत के अंदर रह सकेंगे? हमने 10-12 पॉइंट इसमें दिए थे और बाकायदा अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन ने इस बात को एडमिट किया था कि हाँ आपने जो बात कही है बिल्कुल सत्य है और हम, लेकिन मजबूरी हमारी है कि हम कार्रवाई
नहीं सवाल है सवाल है लव जिहाद। जी
दिलीप दिलीप जी
क्या करें।
जी हमारे
ये
दिल, नहीं,
पास समय खत्म हो गया है। बहुत एक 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 सेंटेंस में अगर कुछ
ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है।
मैं ये कह रहा हूँ इस समय नहीं, एक नहीं, तीन सेंटेंस कहना पड़ेगा मुझे, तीन लिख के रखा हूँ।
कह जी एक सेंटेंस। नहीं नहीं समय नहीं है उपदेश जी समय नहीं है समय खत्म हो गया है।
बाकी लोगों को छोड़ दीजिए अब। देखिए, उत्तर प्रदेश
नहीं नहीं आप जी।
कहने दे कहने दे।
मेरा कहना है उत्तर प्रदेश भाजपा तत्काल एक समिति बना दे इसकी, जितनी घटनाएँ हैं उसकी सप्रमाण एक पुस्तिका जारी करे। दूसरा, केंद्र सरकार से मांग करे कि भाई इन सबकी ठीक से जाँच कराओ। और मेरा कहना है कि प्रधानमंत्री अब या उनकी अब भारत सरकार को तुरंत इसको संज्ञान में लेकर के या तो एक एसआईटी या सीबीआई को सुपुर्द कर दो कि ये वाकई मामला है कि नहीं है, है तो क्या है।
चलिए चलिए। बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर पासा साहब पुष्पेंद्र जी अवधेश जी विनोद बंसल साहब और वसीम साहब बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का।